उत्तर प्रदेश के रामपुर में अठारह जून को एक मासूम को एक दरिंदे ने अपनी हवस का शिकार बनाया, लेकिन उससे पहले उसने क्या जाल बिछाया, उस जाल की तस्वीरें सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। उस दरिंदे ने उस मासूम के घर जाकर नौकरी दिलाने का झांसा दिया। उसके झांसे में आकर माँ बेटी उस दरिंदे के पीछे पीछे चल दी। बहरहाल इस सूचना पर पुलिस एक्टिव हो गई। वहीं रामपुर के नए एस पी के चार्ज लेते ही Rampur police एक्शन में थी और अपराधी की तलाश थी कि अचानक Rampur police को अपराधी का सुराग मिला और सी सी टी वी कैमरे में कैद अपराधी को Rampur police ने खोज लिया। फिर क्या था, Rampur police उसको अपने चक्रव्यूह में फांसने के लिए लग गई, क्योंकि रामपुर के नए एस पी थे और रामपुर की पुलिस भी कुछ करना चाहती थी। बहरहाल पुलिस को सूचना मिली और पुलिस ने आरोपी को घेर लिया। फिर पुलिस और अपराधी के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में बलात्कार के आरोपी के पैर में गोली लगी। गोली लगने के बाद आरोपी गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल को जिला चिकित्सालय रामपुर में भर्ती कराया गया है। हम आपको बता दें कि एक मासूम के साथ अठारह जून दो हज़ार चौबीस को एक बलात्कार जैसा मामला सामने आया था, जिसकी शिकायत उसके पिता ने रामपुर के Thana सिविल लाइंस में दर्ज कराई थी। घायल को देखने आज पुलिस अधीक्षक जिला चिकित्सालय रामपुर पहुंचे हैं, जहां पर जो मुठभेड़ में घायल हुआ अपराधी है उसका हालचाल जाना है। वहीं हम आपको बता दें कि पुलिस सूत्र बता रहे हैं कि अपराधी काफ़ी शातिर है। पुलिस अधीक्षक ने भी इस पर संज्ञान लिया।
Thana सिविल लाइंस पर एक अभियोग पंजीकृत था, जिसमें एक व्यक्ति द्वारा इस आशय का प्रार्थना पत्र दिया गया था। उसके पुत्री को नौकरी दिलाने के नाम पर उसके साथ अभद्र हरकत की गई।
सर का कोई
विवेचना के दौरान धारा तीन सौ छिहत्तर की बढ़ोतरी की गई।
हम्म।
विवेचना के क्रम में इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य और मैनुअल साक्ष्य के आधार पर पुलिस के द्वारा जो कार्रवाई की जा रही थी, इस दौरान चेकिंग के दौरान वो मोटरसाइकिल मिली, जिससे घटना कारित की गई और पुलिस मुठभेड़ में एक अभियुक्त घायल हुआ, जिसके द्वारा घटना स्वीकार की गई और इसके विरुद्ध पांच अभियोग पंजीकृत है। फिलहाल उसकी चिकित्सा के लिए जिला चिकित्सालय लाया गया है, विधिक कार्रवाई की जा रही है।
सर, क्या झांसा दिया जा रहा था?
तो नौकरी दिलाने के नाम पर इसके द्वारा झांसा देकर जरूरतमंद लोगों के साथ इसका करीब बलात्कार के मुकदमे इसके खिलाफ पंजीकृत है।
अच्छा, पहले भी कुछ क्रिमिनल केसेस हैं।
पांच अभियोग इसके विरुद्ध पंजीकृत है।
नमस्कार, मैं हूं रवि सक्सेना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आपसे कोई नए अपडेट छूट ना पाए। जी हाँ, आप ध्यान रखें, हमारे साथ जुड़े रहिएगा Ruhelkhand Samachar पर और ये बेल आइकन को जरूर दबाते रहिए।